प्यारे दोस्तों, ये कहानी एक शीशापुर नामक जंगल की है, जिस जंगल में मीनू चिड़िया रहती थी। मीनू चिड़िया का कोई भी परिवार नहीं था, जिसके कारण मीनू चिड़िया के पास रहने के लिए अपना घर भी नहीं था। इसीलिए मीनू चिड़िया सारा दिन इधर से उधर भटकती रहती थी और रात होने पर कोई अच्छी सी डाल देखकर उस पर आराम से सो जाती थी। रोजाना की तरह मीनू चिड़िया सुबह उठकर दाना जमा करने के लिए जाती थी और साथ ही साथ अपना घर बनाने के लिए अच्छी सी जगह भी ढूंढती थी। उस जंगल में एक Kalu kauwa भी रहता था, जो कि मीनू चिड़िया को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता था। वे हर वक्त मीनू चिड़िया का बुरा सोचता रहता था। जब मीनू चिड़िया काफी ज्यादा मेहनत करके अपना अच्छा सा घर बना लेती थी, तो वे Kalu kauwa अपनी जलन में आकर उसके घर को तोड़ डालता था। इसी कारण बस मीनू चिड़िया के पास अब तक कोई घर नहीं था, इसीलिए मीनू चिड़िया बस पेड़ की डाल पर ही रहा करती थी। फिर ऐसे ही एक दिन मीनू चिड़िया एक डाल पर आराम से बैठ जाती है। तभी थोड़ी ही देर में वहाँ पर उसके पास एक Kabootar आकर बैठ जाता है। अरे क्या हुआ मीनू चिड़िया, तुम इतनी परेशान क्यों हो? तुम्हारे साथ कोई मसला है क्या? मुझे तुम बहुत परेशान लग रही हो, तुम मुझे अपनी परेशानी बता सकती हो? बस फिर क्या था, मीनू चिड़िया अपनी सारी की सारी परेशानी उस Kabootar को बताने लगती है।
अरे Kabootar भैया, मैं तो बहुत ही परेशान आ गई हूँ। मैं जब भी अपना घर बनाती हूँ फिर Kalu kauwa मेरा घर तोड़ देता है। उसे पता नहीं मुझसे क्या मसला है। मेरे पास रहने को भी घर नहीं है। मैं जब भी अपना नया घर बनाऊंगी तो वह Kalu kauwa उस घर को तोड़ देगा। इसी कारण मुझे बस दरख्तों पर ही रहना पड़ता है।
अरे मीनू चिड़िया, तुम एक काम करो, मेरा घर जिस दरख्त पर बना है तुम उसके बराबर वाले दरख्त पर अपना घर बना लो, फिर मैं देखता हूँ कि आखिर तुम्हारा घर कौन तोड़ता है। फिर क्या था, मीनू चिड़िया काफी मेहनत करके Kabootar के बराबर में ही अपना घर बना लेती है। सुबह जब सारे ही पक्षी जंगल में दाना तलाश कर रहे होते हैं, तभी वे Kalu kauwa मीनू चिड़िया के घर के पास आता है और उसके घर के साथ-साथ सभी पक्षियों का घर भी तोड़ डालता है। फिर जब सारे पक्षी अब अपने-अपने घरों के पास आकर देखते हैं तो सभी पक्षियों के घर टूटे होते हैं। वे सभी पक्षी अपने घर तोड़ने का इल्जाम मीनू चिड़िया पर लगा देते हैं। वे कहने लगते हैं कि मीनू चिड़िया ने ही उन सबका घर तोड़ा है।
अरे पक्षियों, मेरी बात मानो, मैंने आप सबका घर नहीं तोड़ा है। अगर फिर भी आप लोगों को ऐसा लगता है तो मैं आपका घर दोबारा से बनाकर दे दूंगी।
अरे नहीं नहीं, हम अपना घर खुद बना लेंगे, हमें तुम्हारी जरूरत नहीं है। बस जब तक हम अपना घर बनाएंगे जब तक तुम हमें दाना जमा कर कर ला कर दोगी।
फिर क्या था, मीनू चिड़िया सभी पक्षियों के लिए दाना जमा करने के लिए जंगल में चली जाती है। फिर काफी देर के बाद मीनू चिड़िया एक दरख्त पर सभी पक्षियों के लिए काफी सारा दाना जमा कर लेती है। तभी अचानक ही वहां पर वे Kalu kauwa आकर बैठ जाता है और वे मीनू चिड़िया से कहने लगता है,
अरे वाह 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 मीनू चिड़िया, ये तुमने कितना सारा दाना जमा किया है। अब तो ये सारा दाना मैं अपने साथ ले जाऊंगा। मुझे ये दाना बहुत ज्यादा पसंद आ गया है।
नहीं नहीं कालू कौवे भैया, ऐसा मत कीजिए। ये मैंने जंगल के सभी पक्षियों के लिए जमा किया है। मैंने बहुत मेहनत से इसे जमा किया है। आप ये दाना मत ले जाइए।
अरे रहने दो तुम तो, मैं तो यही दाना लेकर जाऊंगा, तुम्हें जो करना है वो करो।
फिर क्या था, वे Kalu kauwa वहां से वे सारा दाना लेकर चला जाता है। फिर क्या था, मीनू चिड़िया रात होने तक दोबारा से दाना जमा कर लेती है और सभी पक्षियों को लाकर दे देती है। फिर मीनू चिड़िया Kabootar के लिए कुछ दाना लेकर उसके पास आ जाती है और उसे वे दाना देने लगती है। अरे नहीं नहीं मीनू चिड़िया, मुझे ये दाना नहीं चाहिए, ये दाना तुम अपने पास रख लो। तुमने आज पूरा दिन बहुत मेहनत करी है, तुम इस दाने को खाओ।
अरे Kabootar, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज तक मेरी किसी ने भी इतनी मदद नहीं करी है। आपको देखकर मुझे अपने पिताजी की याद आती है।
फिर ऐसा कहकर मीनू चिड़िया उस दिन Kabootar के घर में ही सो जाती है। फिर अगले दिन वे Kabootar मीनू चिड़िया को जंगल से दूर एक बड़े से दरख्त पर बने हुए अच्छे से घर के पास ले जाता है। अरे मीनू चिड़िया, ये लो, ये घर मैंने तुम्हारे लिए दिया है, ये मैं घर तुम्हें देता हूँ, तुम अब इस घर में आराम से रहो और यहाँ पर Kalu kauwa भी नहीं आएगा।
अरे पर मैं ये घर कैसे ले सकती हूँ? इसमें तो आपकी मेहनत लगी है, ये घर तो आपका है।
अरे नहीं मीनू चिड़िया, तुमने क्या कहा था कि तुम मुझे अपने पिताजी जैसा समझती हो, तो तुम ऐसा समझो कि तुम्हारे पिताजी ने तुम्हें ये इनाम में दिया है। ऐसा कहकर वे Kabootar वहां से चला जाता है और अब मीनू चिड़िया उस घर में आराम से रहने लगती है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें प्रेरणा मिलती है कि सब्र का फल हमेशा मीठा ही होता है।
सर्दियों का मौसम था और जंगल में तेज बर्फ गिर रही थी।
मानो चिड़े, कुछ ही दिनों बाद मेरे चाचा के बेटे की शादी है, तुम्हें तो पता ही है हम सबको वहाँ पर जाना है, इसीलिए तुम मेरे साथ चलो बाजार, मुझे काफी सारी शॉपिंग करनी है इस बार।
अरे भाई क्या बोल रही हो मीनू चिड़िया तुम, देखो तो जरा बाहर कितनी बर्फ गिर रही है। इस बर्फ में तो हम ऐसे उड़ते हुए जाएंगे तो मेरी तो कुल्फी जम जाएगी। मैं तुम्हारे साथ नहीं जा रहा शॉपिंग पर।
मानो चिड़िया, ये तुम क्या बोल रहे हो?
देखो, कुछ ही दिनों में मेरे चाचा के बेटे की शादी है, अगर मैं वहाँ नहीं गई तो मेरी तो बहुत ज्यादा बेइज्जती हो जाएगी। अरे इस ठंड में मरने से तो अच्छा ही है कि शादी में ना ही जाया जाए और तुम्हारी बेइज्जती हो जाए। और वैसे भी मैं तो शादी में जाना ही नहीं चाहता हूँ, क्योंकि शादी तो पूरी रात चलेगी और पूरी रात इतनी ठंड होगी कि क्या बताऊं मैं तुम्हें।
ठीक है फिर मानो चिड़े, तुम अगर मेरा काम नहीं करोगे तो अब मैं भी तुम्हारा कोई काम नहीं करूंगी। अब तुम खाना भी खुद बनाना और खुद ही खाना, मैं तुम्हें बिल्कुल भी खाना नहीं बना कर दूंगी अब।
अरे अरे मीनू चिड़िया, तुम तो नाराज हो गई हो, पर देखो तुम खुद जरा सोचो कितनी ज्यादा बर्फ गिर रही है बाहर, हम लोग बाजार तक उड़ते हुए कैसे जाएंगे आखिर।
जंगल में बर्फ गिरने की वजह से सभी पक्षी काफी ज्यादा परेशान थे, क्योंकि उस बर्फ की वजह से जंगल में काफी ज्यादा ठंड थी और कोई भी पक्षी काम के लिए बाजार नहीं जा पा रहा था।
पक्षियों, जंगल में बर्फ गिरने की वजह से कितनी ज्यादा ठंड पड़ गई है, ना हम कहीं आने के रहे और ना जाने के, बस अब तो घर में ही बैठे रहो हर वक्त।
हाँ मानो चिड़े, तुम सही कह रहे हो। इस बर्फ के गिरने की वजह से पूरे जंगल में काफी ज्यादा सर्दी हो गई है। मुझे तो अपने कारोबार के लिए कुछ सामान लेने बाजार जाना था, लेकिन इस ठंडी के मौसम में मैं कैसे जाऊं बाजार?
हाँ Kabootar, सच में बाजार आने जाने का बहुत ज्यादा मसला हो गया है इस बर्फ के गिरने की वजह से। मेरे चचा के बेटे की शादी है, लेकिन बताओ हम शॉपिंग करने के लिए बाजार जा ही नहीं पा रहे हैं इस बर्फ के गिरने की वजह से। हाँ पक्षियों, काश हमारे पास कोई उड़न खटोला होता और हम उसमें बैठकर आराम से सफर कर लेते हैं।
चलो पक्षियों, यहाँ बैठकर बातें करने का कोई फायदा नहीं है। ज्यादा देर तक यहाँ बैठे रहे तो किसी न किसी पक्षी को ठंडी लग जाएगी। चलो अपने अपने घर चलते हैं।
बस फिर अब सभी पक्षी अपने अपने घर चले जाते हैं।
कालू, मेरे दिमाग में इस ठंडी के मौसम में कमाई करने का एक बहुत ही अच्छा उपाय आया है।
अच्छा, भला वो क्या उपाय है? मुझे जल्दी से बताओ ताकि हम इस ठंडी के मौसम में भी अच्छी कमाई कर सकें।
हाँ कालू, वो तुमने सुना ना बाहर अभी Mithu Tota क्या कह रहा था? वे कह रहा था कि अगर हमारे जंगल में कोई उड़न खटोला होता तो सभी पक्षी उसमें कितने अच्छे से सफर कर लेते। मैं तो कहती हूँ हमारे पास एक उड़न खटोला होना चाहिए, सभी पक्षी हमारे उड़न खटोले में बैठकर इधर से उधर जाया करेंगे और हम उनसे दाने लिया करेंगे।
अरे वाह प्रिय कवि, ये तो बहुत ही बढ़िया उपाय है। वैसे ये सब कुछ सुनकर मुझे याद आया, तुम्हें पता है ना, दूसरे जंगल में मेरा एक भाई रहता है, वो बहुत बड़ा मैकेनिक है। मैं उससे एक काम करके उड़ने वाला रक्शा बनवा लेता हूँ। जब वो मुझे रक्शा बना कर देगा फिर देखना मैं इस जंगल में कितनी कमाई करूँगा।
हाँ कालू ठीक है, हम अपने रक्शे का भाड़ा भी बहुत ज्यादा रखेंगे क्योंकि हमारे अलावा इस जंगल में और कोई रक्शा नहीं होगा, तो सभी पक्षी ज्यादा भाड़ा देकर भी हमारे रक्शे में ही सफर करेंगे।
हाँ हाँ, क्यों नहीं क्यों नहीं, बस तुम आगे आगे देखो
अब मैं करता क्या हूँ?
बस फिर अब यही सोचकर Kalu kauwa अपने भाई के पास जाने के लिए दूसरे जंगल की तरफ निकल जाता है।
अरे कालू भैया, आप यहाँ पर कैसे? कितने समय बाद आपसे मिला हूँ मैं, मुझे तो बहुत ज्यादा खुशी हो रही है आपको देखकर। बताइए कालू भैया, आप यहाँ पर कैसे आ गए? अरे क्या बताऊँ मेरे भाई, तुझसे बहुत ज्यादा जरूरी काम पड़ गया है मुझे। देख, तू तो बहुत बड़ा मैकेनिक है, इसलिए मुझे तू एक रक्शा बना कर दे दे जो कि हवा में उड़ता हो। वो रक्शा मैं हवा में उड़ाऊंगा सभी पक्षियों को बिठाकर और सभी पक्षियों से दाने लूंगा। हाँ हाँ भैया, ठीक है ठीक है, मैंने तो पहले भी दूसरे जंगल के पक्षियों को ऐसे रक्शे बना कर दिए हैं, अगर आप कहो तो आपको भी बनाकर दे देता हूँ। हाँ मुझे पता ही था तू रक्शा बनाकर दे देगा मुझे, इसीलिए तो मैं तेरे पास आया हूँ। फिर ठीक है कालू भैया, आप रात तक यहीं पर मेरे पास रहो, मैं आपको रात तक रक्शा बनाकर दे दूंगा।
फिर अब कुछ समय गुजरने के बाद जंगल में रात हो जाती है। रात में कालू कौवे का भाई कालू कौवे को एक उड़ने वाला रक्शा बनाकर दे देता है।
चलो ठीक है फिर, अब मैं जा रहा हूँ अपने जंगल में इस ठंडी के मौसम में कमाई करने।
अब Kalu kauwa अपने रक्शे को उड़ाता हुआ वापस अपने जंगल की तरफ चला जाता है। अब जंगल में अगले दिन सुबह होते ही Kalu kauwa सभी पक्षियों को बता देता है कि उसने एक उड़ने वाला रक्शा लिया है और सभी पक्षी अब उसमें सवारी कर सकते हैं।
पक्षियों, अब आप सब में से किसी को भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। मीनू चिड़िया, तुम्हें भी अपने भैया के लिए शॉपिंग करनी थी ना, अब तुम मेरे रक्शे में बैठकर बाजार जा सकती हो। Kabootar, तुम भी अब अपने कारोबार के लिए सामान लेने जा सकते हो मेरे रक्शे में बैठकर। लेकिन हाँ, सभी पक्षियों को यहाँ से बाजार तक जाने के बीस दाने देने होंगे मुझे, तभी मैं सभी पक्षियों को लेकर जाऊंगा।
बस फिर अब सभी पक्षी कालू कौवे को बीस दाने देकर उसके रक्शे में सफर करने लग जाते हैं। अब धीरे-धीरे कालू कौवे के पास काफी ज्यादा दाने जमा होने लग जाते हैं। प्रिया कौवी, ये बीस दानों से तो हमने अच्छे खासे दाने जमा कर लिए हैं। पूरी ठंडी ये दाने आराम से चलेंगे हमारे पास। लेकिन मेरे पास एक और उपाय है, क्यों ना हम एक काम करें, अब बीस दानों की जगह हम चालीस दाने कर देते हैं। जब सभी पक्षी हमें डबल दाने देंगे तो हमें डबल मुनाफा होगा और हम गर्मियों में भी कोई काम नहीं करेंगे।
हाँ कालू, ये तो तुम बहुत अच्छा सोच रहे हो। वैसे भी तुम्हारे रक्शे के अलावा कोई और रक्शा तो इस जंगल में है ही नहीं, इसीलिए सभी पक्षी तुम्हें चालीस दाने देने के लिए भी तैयार हो जाएंगे।
बस फिर अगले दिन ही Kalu kauwa अपने रक्शे के पास सभी पक्षियों को जमा करके कहने लगता है।
देखिए भाई पक्षियों, पूरे ही जंगल में मेरा एक ही रक्शा है। अगर मैं इस रक्शे को ज्यादा चलाऊंगा तो मेरा रक्शा खराब हो जाएगा, इसीलिए अब आप सबको मुझे चालीस दाने देने होंगे, क्योंकि देखिए आप सबकी वजह से मेरा रक्शा काफी ज्यादा चलता है। अगर ये रक्शा खराब हो गया तो फिर मैं क्या करूंगा, इसीलिए
अब जिसको भी बाजार तक जाना हो वो मुझे चालीस दाने दे।
अरे कालू कौवे, ये तुम क्या बोल रहे हो? होश में तो हो तुम। चालीस दाने तुम्हें पता है कितने होते हैं? चालीस दाने भला कोई पक्षी तुम्हें कैसे दे सकता है?
वो सब मैं नहीं जानता, अगर मेरे इस रक्शे में सफर करना है तो चालीस दाने तो देने ही होंगे, क्योंकि मेरा रक्शा कोई इतना सस्ता नहीं है जो आप सब गरीब पक्षी इसमें बैठ सकें।
अरे नहीं भाई नहीं कालू, ये तो बहुत ज्यादा दाने हैं। नहीं, अब हम तुम्हारे रक्षे में बिल्कुल भी नहीं बैठेंगे। एक तो वैसे ही तुम इतना तेज रक्षा चलाते हो, हमें तुम्हारे रक्षे में तो और भी ज्यादा ठंडी लगती है।
हाँ कालू कौवे, तुम्हारा पूरा रक्शा चारों तरफ से खुला हुआ है, इसीलिए जब वो हवा में इतना तेज उड़ता है तो हमें और तेज हवा लगती है और हम बीमार हो जाते हैं उससे। अच्छा, तो फिर मैं क्या करूं? क्या अब मैं अपने रक्शे के साथ रक्शे में एक डॉक्टर भी रख लूं आप लोगों के लिए?
बस बहुत हुआ कालू कौवे, तुम्हें तुम्हारा रक्षा मुबारक हो, हम तुम्हारे रक्षे में आगे से सफर नहीं करेंगे।
बस फिर अब ऐसा कहकर सभी पक्षी वहां से चले जाते हैं।
मीनू चिड़िया, कालू कौवे का रक्षा चारों तरफ से खुला हुआ है, इसी वजह से सभी पक्षियों को उसके रक्षे में काफी ज्यादा ठंडी लगती है। मैं एक काम करता हूँ, अपने दोस्त सोनू चिड़े से कहकर मैं एक उड़ने वाली कार बनवा लेता हूँ। उस कार में किसी भी पक्षी को ठंडी भी नहीं लगेगी और मैं उनसे दाने भी कम लिया करूँगा।
हाँ मानो चिड़े, ये तो बहुत ही अच्छा आइडिया है। इस तरह से तो हमारी भी कमाई हो जाएगी और सभी पक्षियों का भी भला हो जाएगा।
फिर अब यही सोचकर मानो चिड़ा अपने दोस्त सोनू चिड़े के पास चला जाता है।
हाँ मानो चिड़े, देखो जैसा तुमने मुझे कॉल पर बताया था वैसा ही मैंने तुम्हारे लिए ये उड़ने वाली गाड़ी बना ली है। अब तुम इस गाड़ी में जहाँ चाहो सफर कर सकते हो। अरे वाह भाई वाह सोनू चिड़े, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। चलो अब मैं जा रहा हूँ ये गाड़ी लेकर अपने जंगल में।
बस फिर अब मानो चिड़ा अपनी उड़ने वाली गाड़ी लेकर जंगल में चला जाता है। अब मानो चिड़ा अपनी गाड़ी में सभी पक्षियों को बिठाकर कम दानों में सफर करवाता था। मानो चिड़े की गाड़ी में किसी पक्षी को सर्दी भी नहीं लगती थी और सभी पक्षी खुश होकर मानो चिड़े को अच्छे से दाने भी दे दिया करते थे। दूसरी तरफ कालू कौवे और प्रिया कौवी को उनकी लालच काफी ज्यादा भारी पड़ जाती है। अब उनका रक्षा खड़े खड़े खराब पड़ जाता है। बस फिर अब प्रिया कौवी और कालू कौवा मिलकर मीनू चिड़िया और उसके बेटे को उसके घर से बाहर निकाल देते हैं। अब अगले दिन जंगल में सुबह होते ही बर्फ पड़ने लग जाती है। पूरे जंगल में हर तरफ बर्फ ही बर्फ होती है और काफी ज्यादा ठंड भी बढ़ गई होती है।
अरे सोनू चिड़े, अब हम क्या करेंगे? कालू कौवे और प्रिया कौवी ने मिलकर तो हम लोगों को हमारे ही घर से बाहर निकाल दिया है। कितनी ठंड पड़ रही है, मैं तो अगर इस ठंड को बर्दाश्त कर लूं, लेकिन तुम्हारा क्या होगा सोनू चिड़े?
अरे माँ, इस बर्फ की वजह से मुझे काफी ज्यादा सर्दी लग रही है, कहीं इस सर्दी की वजह से मैं मर ना जाऊं। अरे नहीं सोनू चिड़े, तुम ऐसा मत बोलो, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। हम दोनों कुछ ना कुछ करके अपना एक घर बना लेते हैं। पर माँ, हमारे पास तो कुछ भी नहीं है। इस ठंडी के मौसम में हम आखिर कहाँ से लकड़ियाँ ढूंढेंगे और अपना घर कैसे बनाएंगे? नहीं सोनू चिड़े, मुझे याद है जब मानो चिड़ा जिंदा था तो मानो चिड़े ने एक कबूतर की काफी ज्यादा मदद की थी, इसीलिए हम कबूतर के पास चलते हैं। कबूतर हमारी कुछ ना कुछ मदद जरूर कर देगा। हाँ तो फिर माँ जल्दी से कबूतर अंकल के पास चलते हैं, क्योंकि मुझे बहुत ज्यादा सर्दी लग रही है।
बस फिर अब मीनू चिड़िया और सोनू चिड़ा उस बर्फबारी में कबूतर के घर की तरफ चले जाते हैं।
अरे मीनू चिड़िया, सोनू चिड़े, क्या हो गया है? इतनी तेज बर्फ गिर रही है और तुम लोग ऐसे ही बाहर क्यों घूम रहे हो?
अरे क्या बताऊं कबूतर भैया आपको, कालू कौवे और उसकी पत्नी प्रिया कौवी ने हमारे साथ बहुत बुरा किया है। आपको तो पता ही है, जब से मानो चिड़े की मौत हुई है तब से मैं बहुत अकेली हूँ। इसी का फायदा उठाकर कालू कौवे और प्रिया कौवी ने हमारे घर पर कब्जा कर लिया है और हमें इस ठंडी के मौसम में घर से बाहर निकाल दिया है। अब हमारे पास रहने को भी कोई घर नहीं है। मैं तो बस आपसे कुछ मदद मांगने आई हूँ, क्योंकि आप ही हमें इस जंगल में अच्छे से जानते हैं।
मीनू चिड़िया, ये तुम बिल्कुल भी सही वक्त पर मेरे पास नहीं आई हो। इस वक्त तो मेरे पास ज्यादा दाने नहीं होंगे तुम्हें देने के लिए, लेकिन हाँ, मेरे पास अभी जितने भी दाने हैं मैं तुम्हें दे देता हूँ। उससे तुम कुछ ना कुछ करके लकड़ियाँ खरीद कर अपना छोटा सा घर तो बना ही लोगी।
हाँ हाँ ठीक है ठीक है कबूतर भैया, आप बस थोड़े ही दाने मुझे दे दीजिए, मैं उन्हीं दानों से लकड़ियाँ खरीद कर छोटा सा घर बनाकर रह लूंगी।
बस फिर अब कबूतर मीनू चिड़िया और सोनू चिड़े को कुछ दाने दे देता है। बस फिर अब कबूतर के दिए दानों से मीनू चिड़िया और सोनू चिड़ा कुछ लकड़ियाँ खरीद लेते हैं। अब उस बर्फ में ही काफी ज्यादा मेहनत करके सोनू चिड़ा और मीनू चिड़िया आखिरकार अपना छोटा सा घर बना लेते हैं।
माँ, ये छोटा सा घर कितना प्यारा लग रहा है। हम तो बड़े घर में रहते थे, लेकिन मुझे ये छोटा घर भी बहुत अच्छा लग रहा है। चलो माँ, ये घर बन गया है, अब हम इस घर में रहने चलते हैं।
बस फिर अब मीनू चिड़िया और सोनू चिड़ा अपने छोटे से घर में सुकून से रहने लग जाते हैं।
अरे कालू, तुमने देखा है हमारे घर के सामने ही उस मीनू चिड़िया ने अपना छोटा सा घर बना लिया है। मुझे ये बिल्कुल भी पसंद नहीं है। अब उस मीनू चिड़िया को बाहर देखकर मुझे बार-बार ऐसा एहसास होता है कि हम उस मीनू चिड़िया के घर में रह रहे हैं। मुझे कुछ भी करके इस मीनू चिड़िया का घर अपने घर के आगे से हटाना है।
अरे नहीं नहीं प्रिया कौवी, जाने दो,
हमने पहले ही मीनू चिड़िया के साथ काफी ज्यादा बुरा किया है, अब हम और बुरा करेंगे तो हमें पाप लगेगा।
अरे जब इतना बुरा कर दिया है तो थोड़ा बुरा और भी कर देते हैं। मैं तो देखना इस मीनू चिड़िया के साथ क्या करती हूँ।
बस फिर अब मीनू चिड़िया और सोनू चिड़ा तो अपने छोटे से घर में सुकून से रह रहे होते हैं। अब कुछ दिन गुजरने के बाद बर्फ काफी ज्यादा कालू कौवे और प्रिया कौवी के घर के ऊपर गिर जाती है, जिसके कारण उनके घर की छत टूट जाती है और बर्फ उनके घर में भी आ रही होती है।
प्रिया कौवी, देखो तो जरा, छत पर ज्यादा बर्फ गिरने की वजह से पूरी छत बर्फ से घिर गई है और तो और ज्यादा वजन पड़ने की वजह से छत टूट भी गई है। अब तो सारी बर्फ हमारे घर में आ रही है। मैं काम करता हूँ, छत के ऊपर जाता हूँ और सारी बर्फ छत से नीचे फेंक देता हूँ।
अरे नहीं नहीं कालू, तुम जरा यहीं पर ही रुको, मुझे अच्छे से पता है कि इस बर्फ का आखिरकार करना क्या है।
अच्छा, ऐसा क्या करने वाली हो तुम इस बर्फ का? क्या इस बर्फ का भी कोई खाना बनाकर खिलाने वाली हो तुम मुझे?
अरे नहीं नहीं कालू, खाना वाना कुछ नहीं बना रही हूँ मैं बर्फ का। एक काम करने वाली हूँ मैं, मैं छत पर जाती हूँ और सारी की सारी बर्फ मीनू चिड़िया के घर पर फेंक देती हूँ। उसका घर तो काफी ज्यादा छोटा सा है, मैं जब सारी बर्फ फेंकूंगी तो उसका पूरा घर तो बर्फ के अंदर ही दब जाएगा।
अरे पर तुम्हें ये करके आखिरकार क्या मिलेगा? मत करो उस मीनू चिड़िया के साथ ऐसा अब।
बस मैं नहीं चाहती हूँ कि उस मीनू चिड़िया का घर मेरे सामने हो, इसीलिए मैं उसका घर बर्फ में दबा दूंगी अब।
बस फिर अब प्रिया कौवी बेलचा लेकर अपने घर की छत पर चढ़ जाती है और बेलचे से सारी बर्फ निकाल निकाल कर मीनू चिड़िया के घर पर फेंकने लगती है।
अरे माँ, देखो तो जरा वो प्रिया कौवी क्या कर रही है। वो अपने घर की छत से सारी की सारी बर्फ हमारे घर के ऊपर डाल रही है। उसकी सारी बर्फ से तो हमारा पूरा घर डूब जाएगा बर्फ में।
चलो सोनू चिड़े, जल्दी से इस घर से बाहर निकल चलते हैं, इससे पहले कि ये घर बर्फ के अंदर डूब जाए।
बस फिर अब मीनू चिड़िया सोनू चिड़े को लेकर अपने घर से बाहर निकल जाती है।
अरे प्रिया कौवी, ये तुम क्या कर रही हो? तुमने पहले ही मेरे साथ बहुत बुरा किया है, अब तुम बस मुझे जीने दो, मेरे साथ ऐसा मत करो।
नहीं नहीं, तुम्हें जीना है तो तुम कहीं और जाकर जियो, मेरे घर के सामने मत रहो, मुझे ये बिल्कुल भी पसंद नहीं है।
बस फिर वे यही बातें कर रहे होते हैं, तभी वहां पर मानो चिड़ा मिट्ठू महाराज को लेकर आ जाता है।
अरे मानो चिड़े, तुम वापस आ गए हो, तुम कहाँ पर थे? काली कौवे ने तो मुझे बताया था कि तुम मर गए हो।
नहीं मीनू चिड़िया, मैं तो देखो तुम्हारे सामने जिंदा खड़ा हूँ। उस कालू कौवे ने तुमसे झूठ कहा था। अब परेशान होने की जरूरत नहीं है, अब मैं आ गया हूँ। उस कालू कौवे ने हम दोनों को धोखा दिया है। वो मुझे धोखे से ऊंची पहाड़ी पर ले गया था और उसने ही मुझे पहाड़ी से धक्का दिया था। वो तो पहाड़ी से मैं केले के दरख्त पर गिर गया था, इसी वजह से मैं बच गया। मुझे उल्लू वैद्य जी ने कुछ दिन अपने पास रखा था। उसके बाद जब मैं सही हुआ तो मैं मिट्ठू महाराज को यहाँ पर लेकर आ गया हूँ। हाँ प्रिया कौवी, तुम्हारी और कालू कौवे की सारी सच्चाई इस मानो चिड़े ने मुझे बता दी है। मेरे राज्य में ऐसा हो मैं बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करूँगा।
बस फिर अब मिट्ठू महाराज कालू कौवे और प्रिया कौवी को सज़ा के तौर पर उस ठंडी के मौसम में एक बर्फ़ के बने हुए घर में कैद कर देते हैं। अब मीनू चिड़िया, मानो चिड़े और सोनू चिड़े को इंसाफ मिल जाता है और वे लोग अपने घर में खुशी खुशी फिर से रहने लगते हैं।